इद के मौके पर धमाकेदार रिलीज सलमान खान की रेस थ्री जबरदस्थ हिट साबित हो रही है फिल्म की कहानी पर जितनी अनोखी है उतनी ही इंटरेस्टिंग कहानी इस फिल्म की मेकिंग की भी है फिल्म के प्रमोशन के दौरान सारी बाते खुल कर सामने आई सल्मान खान के फिल्म में फाइनल होने के बाद फिल्म के निर्देशक रेमो डुसूजा भी फाइनल हुए जाकलिन फिनांडेस और डेजी शाह का नाम भी सामने लाने वाले सल्मान खान ही थे सल्मान ने बताया कि ट्यूब लाइट फिल्म के बाद वो रेमो के साथ डैंसिंग डैड नाम की फिल्म में काम करने वाले थे जिसमें जाकलिन और डेजी शाह भी उनके साथ काम करने वाली थी ट्यूब लाइट के फ्लॉप होने के बाद डांसिंग डाज तो नहीं हो पाई पर सल्मान की ये तिकड़ी रेस 3 में जरूर नजर आई जैकलिन और डेजी सल्मान की बहुत बड़ी तान है और पहले भी उनके साथ काम कर चुकी है तो उनके लिए ये फिल्म करना आसान हो गया